और समाजवादी पार्टी हमेशा न्याय के पक्ष में रही और उस बेटी को न्याय दिलाने के लिए हर संभव प्रयास करेगी।
नहीं, जैसा आप देख सकते हैं दोस्तों, इस समय डीएम ऑफिस गोरखपुर में हम हैं। सारे समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता और पदाधिकारी यहाँ आए हुए हैं। प्रदेश में चल रहे अपराध की गतिविधियां तथा भ्रष्टाचार और किसानों के जमीनों का जबरदस्ती अधिग्रहण को लेकर के ये सारे ऐसे पहलू हैं जिस पर समाजवादी पार्टी के नेता और पदाधिकारी यहाँ उपस्थित हुए हैं। डीएम ऑफिस गोरखपुर में आकर के यहाँ ज्ञापन देने के लिए पहुंचे हुए हैं बड़ी संख्या में। आइए हम लोग थोड़ा सा बात करते हैं इन लोगों से। क्या मामला है, इसलिए डीएम ऑफिस आना हुआ?
देखिए, देश के अंदर हो रही लगातार घटनाएं, बलात्कार के खिलाफ, बिगड़ी कानून व्यवस्था के खिलाफ, बाढ़ के कटान के खिलाफ, किसानों के जो खाद बीज की चोरी है उसके खिलाफ, देश के अंदर कानून व्यवस्था के खिलाफ, इन सभी के खिलाफ समाजवादी पार्टी के नौजवान आज डीएम कार्यालय आकर और महामहिम राज्यपाल जी को डीएम साहब के माध्यम से ज्ञापन देने का काम करने के लिए आए।
जैसा कि सीएम योगी आदित्यनाथ बार बार कहते रहे हैं कि जब से उनकी सरकार है प्रदेश में कोई दंगा फसाद नहीं है, कहीं कोई झगड़ा झंझट नहीं है, तो क्या ये शांति व्यवस्था ठीक नहीं है कि झूठ है ये?
ये तो आपको लग रहा है कि दंगा नहीं है। देश के सबसे पवित्र मंदिर इसी फैजाबाद के अंदर, अयोध्या राम मंदिर के अंदर एक महिला दलित बेटी के साथ नौ नौ लोग बलात्कार करते हैं और भारतीय जनता पार्टी के लोग समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का पुतला जलाते हैं। केवल उस अपराध को छिपाने के लिए कल वो बहू बे, वो बेटी जाकर समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष से मिलने का काम करती है और उसकी आवाज उठाने के लिए पूरे प्रदेश में प्रदर्शन होगा और समाजवादी पार्टी हमेशा न्याय के पक्ष में रही और उस बेटी को न्याय दिलाने के लिए हर संभव प्रयास करेगी।
नहीं, जैसा कि समाजवादी पार्टी हमेशा एक विपक्ष के रूप में मुखरता से अपनी बात रखी है, लेकिन प्रदेश में के जो विकास के समीकरण है क्या वो रास नहीं आ रहे हैं आपको?
ये तो आपको कहने वाली बात हो गई। अगर विकास होते तो हम सड़क पे क्यों होते? अगर विकास होता गोरखपुर से बाहर तो अन्य जनपदों में लोग सड़क पे क्यों उतरते? अभी आपके बगल के जलिया बलिया में परसों बहुत बड़ा धरना प्रदर्शन हुआ, जहां पचासों हजार लोग रोड पर उतरने का काम किए थे। विकास के नाम पर ही वो आंदोलन कर रहे थे, विकास के लिए ही आंदोलन करने के लिए सड़क पर उतरे थे। इस नाते जो योगी आदित्यनाथ की व्यक्तिगत मीडिया है वो समाज के अंदर विकास को दिखा रही है, लेकिन जिस पीड़ा से समाज जूझ रहा है उस विकास को दिखाने का कोई काम नहीं कर रहा है।
सत्ता पक्ष ये कह रहा है कि कहीं ना कहीं उपचुनाव है इसलिए आप उनको जबरदस्ती घेर रहे हैं।
यह राजनीतिक परिस्थितियां हैं और समाजवादी पार्टी हमेशा तैयार रहती है, चाहे वो अन्याय के खिलाफ चाहे वो चुनाव के खिलाफ। इस नाते समाजवादी पार्टी निरंतर अपना काम करने का काम कर रही है।
क्या नाम है आपका?
राहुल यादव, समाजवादी युवजन सभा के जिला अध्यक्ष।
चलिए, हम अभी और कुछ साथियों से बात करेंगे, लेकिन आप देख सकते हैं कि प्रदेश में जो भी विकास के दावे और हौसले को बुलंद करने की बात कही गई है, वो लगता है कि कहीं ना कहीं प्रश्न के दायरे में आ गया है।
आज आप डीएम कार्यालय पे आए हुए हैं, क्या बताना चाह रहे हैं?
आज हम बताना चाहेंगे कि पूरी तरह से भ्रष्ट इस सरकार के खिलाफ आज हम लोग समाजवादी पार्टी ने एक बहुत तेज तर्रार धरना प्रदर्शन आज किया है। इसलिए किया है कि यहाँ पे महंगाई, लूट, बलात्कार और बेरोजगारी इतनी चरम सीमा पे है और PDA का विरोध करने वाली ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार कहीं ना कहीं फ्लॉप अपने आप को देख रही है, फ्लॉप शो में तब्दील होने जा रही है भारतीय जनता पार्टी। 2027 में इनको मुंहतोड़ जवाब देने के लिए आज समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता पूरे महानगर और जिला के लोग मिलकर आज डीएम को एक ज्ञापन दिए हैं, जिसके माध्यम से कहा जा कहा गया है कि PDA को हटाने का काम, PDA को गिराने का काम कहीं ना कहीं इनके इनकी उपेक्षा PDA कर रही है। इसलिए मैं आप लोग के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि कहीं ना कहीं सरकार पूरी तरह से टूट रही है और उसको देखते हुए अपनी तरह से PDA को खत्म करना, बेरोजगारी को, महंगाई को, इन सब चीज़ों को देखिए। आप बलात्कार के मामले में अभी रा, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी तुरंत आपको मिले हैं, कल बलात्कार पीड़ित महिला पीड़ित युवती से मिले हैं। कहीं ना कहीं भारतीय जनता के पार्टी के लोग ही इसमें शरीक हैं इस बलात्कार के केस में। कहीं अभी कोई उजागर नहीं हुआ, आपके कितने लोग उठाए गए सपा के लोग, लेकिन इसका कोई उजागर नहीं कर पाई भारतीय जनता पार्टी। कहीं ना कहीं इन्हीं के लोग इस पीड़ित से बलात् किया बलात्कार किए हैं और इनको जल्दी से जल्दी पकड़ने का कार्य करेंगे।
यानी कि कहीं ना कहीं न्याय व्यवस्था को लेकर के एक ऐसा लग रहा है कि दिखावा कुछ और है और वास्तविकता कुछ और है।
एकदम सही बात है, दिखावा कुछ है और, है और वास्तविकता कुछ। भाजपा अपने भाजपा के कई ऐसे कुकर्म पकड़े गए हैं कि मुस्लिम चेहरे बना करके हिंदू लोगों को भड़काने का काम किया। कई ऐसे मामले मथुरा में और गोंडा में कई लोग ऐसे पकड़े गए, ब्राह्मण और कई पकड़े गए जो कि मौलवी बन के और भड़काने का काम किए। तो कहीं ना कहीं ये सब फ्लॉप है।
चलिए, क्या नाम है आपका?
राहुल गुप्ता, पूर्व प्रत्याशी, शहर विधानसभा।
ये हमारे साथ राहुल गुप्ता जी रहे, जो जिन्होंने बताया कि किस तरीके से सरकार की नीतियां द्विधारी तरीके से व्यवहार कर रही हैं, जिसको बदलने की जरूरत है।